चलिए स्टूडेंट्स, अब नेक्स्ट पैसेज को हम स्टार्ट करते हैं और नेक्स्ट पैसेज है हमारा 66 टू 75। सभी स्टूडेंट्स इसका स्क्रीनशॉट लो जल्दी से और मेरे अटैम्प्ट करने से पहले अटैम्प्ट करो और बाद में मुझे बताना तुम्हारे कितने मार्क्स इसमें आए हैं। ठीक है, ये रहे तुम्हारे ऑप्शंस, 66 टू 75 हमारे ऑप्शंस हैं। ठीक है, लेक्चर पॉज करके, चाहे स्क्रीनशॉट ना भी लो, लेक्चर पॉज करके तुम आराम से इस पैसेज को एक बार अटेम्प्ट ज़रूर करो। ठीक है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना, टीचर के पढ़ाने से क्या होता है, हमें लगता है कि यार ये तो आसान चीज़ें पढ़ा रहे हैं, लेकिन जब खुद अटेम्प्ट करोगे तब तुम्हें पता लगेगा कि चीज़ आसान है या भारी है। उसके बाद तो मैं आंसर्स दे ही रहा हूँ सभी। ठीक है, चलो अब इसे अटेम्प्ट करना शुरू करते हैं, इसकी हिंदी मीनिंग समझते हैं। ध्यान से देखना, द वेरी नेम, वेरी का मतलब होता है वही, मतलब जाना पहचाना। जो द वेरी नेम सुंदरवन, इस सुंदरवन के नाम को सुनकर के कॉन्जूर्स अप, कॉन्जूर अप एक फिक्स फ्रेजल वर्ब है, इसका मीनिंग लिख लो, इसका मतलब होता है मन में ख्याल आना। तो सुंदरवन का नाम सुन के आपके मन में क्या ख्याल आता है, क्या क्या ख्याल आ सकता है? Mysterious images of unending creeks, creeks का मतलब यहाँ पर झरनों से लोगे, अनएंडिंग का मतलब जो कभी समाप्त ना हो, मतलब ऐसे ऐसे झरने जो कि बस चल ही रहे हैं या जो बहुत सारे हैं, ऐसे ऐसे मिस्टीरियस रहस्यमयी झरने हैं, कितने हैं, कैसे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, कुछ नहीं पता। ऐसे ऐसे बहुत सारे झरनों की इमेज आपके मन में आएगी, मन में ख्याल आएगा सुंदरबन का नाम सुन करके। मिएंडरिंग रिवर्स, मिएंडर का मतलब होता है घुमावदार, VOCABULARY में पूछा जा चुका है ये वर्ड। मिएंडरिंग का मतलब घुमावदार, घुमावदार नदियों का ख्याल आपके मन में आता है। Marshes and swamps, marshes and swamps थोड़े से डिफरेंस के साथ दोनों के दोनों दलदल ही हैं। ठीक है, दोनों का वर्ड का मीनिंग दलदल है, मार्शेस का भी और स्वैम्प्स का भी। तो आपके मन में दलदल का भी ख्याल आता है, और दलदल आपके लिए कैसी है? दलदल आपके लिए खतरनाक है, दलदल आपके लिए बहुत ख़राब चीज़ होती है, क्योंकि अगर एक बार पैर पड़ा तो धंस जाओगे, है ना, डेथ भी हो सकती है। तो दलदल से रिलेटेड वर्ड जो है हमें यहाँ पर खतरनाक का जो ऑप्शन है वो चुनना होगा। ठीक है, कवर्ड विद, वो कैसे जंगलों से घिरा हुआ है, किसी तरह के जंगलों से घिरा हुआ है। अब अगर मैं सेंस निकालूं बहुत बेसिक सा, तो यहाँ पर ऐसा आता है जैसे घने जंगलों से, बहुत घने जंगल हैं जिसमें बहुत सारे झरने हैं, बहुत सारी घुमावदार नदियां हैं, बहुत सारी दलदल वगैरह हैं। इस तरह की चीज़ों का ख्याल आता है आपके मन में जब आप ये नाम सुनते हैं सुंदरवन। ठीक है, ये सेंटेंस है। तो यहाँ पर मुझे चाहिए मार्शेस से पहले खतरनाक से रिलेटेड कोई वर्ड, खतरनाक या हानिकारक या कुछ इस तरह का। अब टायरसम और परिश्रम जो आर्डियस है, ये दोनों के दोनों परिश्रमी या थकाने वाले के वर्ड हैं, तो ये दोनों तो नहीं आएंगे, थकाने वाली कोई चीज़। फियर का मतलब डराने वाली और मिनेसिंग का मतलब हानिकारक या खतरनाक या भयानक, है ना। अब आप खुद ही कहोगे कि हाँ सर मीनेसिंग वर्ड यहाँ पर आ जाएगा, ये भी एंटोनिम सिनोनिम का वर्ड है। सारे के सारे वर्ड एंटोनिम सिनोनिम में बहुत काम आते हैं, इसलिए हमें पैसेज वगैरह या किसी और चीज़ का, ये तो हम नियम के अकॉर्डिंग कर रहे हैं, बट हमें, हम इस नियम में से क्या निकालेंगे, एक और फ़ायदा अपना निकालेंगे कि एंटोनिम सिनोनिम की VOCABULARY अपनी नोट करेंगे। डेली तुम्हें पैसेज करा रहा हूँ, इनको करते रहो, ठीक है, और VOCABULARY नोट डाउन करो। जिसकी VOCABULARY अच्छी होती है आ, उसका सिलेक्शन कभी नहीं रुकता। देखो मैं एक बात कहूँगा, हंड्रेड में से 95 क्वेश्चन, नया 95 प्लस क्वेश्चन केवल प्रीवियस पेपर्स हैं, रिपीटेड है सब कुछ। और ये कभी भी मत सोचा करो कि हम पुराना सेट कर रहे हैं, हम नया सेट कर रहे हैं। तुम डेली की आदत बनाओ बस, ये आदत तुम्हें कहाँ से कहाँ पहुँचा सकती है तुम्हें इस बात का अंदाज़ा नहीं है अभी, है ना। चलो अब आगे बढ़ते हैं। Covered with forests, the wonder of nature. अब किस तरह के फॉरेस्ट से ये कवर्ड है? अगर मैं बहुत बेसिक सी हिंदी निकालूं तो घने जंगलों का सेंस आ रहा है। और घने जंगल कैसे होते हैं? घने जंगल वो होते हैं जिनको आप भेद नहीं पाते, जिनको आप, जिनमें आप जा नहीं सकते, जिनमें पहुंचना आसान नहीं होता। एक्सेसिबल का मतलब तो जो है जिसमें पहुंचना आसान है, तो ये तो आंसर नहीं होगा। इम्पॉसिबल का मतलब असंभव भी नहीं होता कि आप जंगल में जा नहीं सकते। अब आपको बस एक ऑप्शन चुनना है, पेनिट्रेबल का मतलब जिसे आप भेद सकते हो, जिसे आप भेद करके अंदर जा सकते हो, और इम्पेनिट्रेबल का मतलब जिसे आप भेद करके आसानी से अंदर नहीं जा सकते। तो घने जंगल का जो सेंस आएगा, घना क्या होता है? घने का मतलब आपको जाने में मुश्किल आएगी, उसे आप भेद नहीं पा रहे हैं, तो वहां पर इम्पेनिट्रेबल का वर्ड का यहाँ पर सिलेक्शन करेंगे आप, ठीक है। तो पेनिट्रेबल नहीं करेंगे, पेनिट्रेबल का मतलब जिसे भेदा जा सके, इम्पेनिट्रेबल का मतलब जिसे ना भेदा जा सके। अगर मैं कंबाइन करूं दोनों वर्ड्स को, इम्पेनिट्रेबल फॉरेस्ट, तो इसका मीनिंग आएगा निकल के घने जंगल, ठीक है। तो घने जंगलों का आपके मन में ख्याल आता है, दलदलों का ख्याल आता है, नदियों का ख्याल आता है और झरनों का ख्याल आता है सुंदरबन का नाम सुन करके। यहाँ पर आपकी पहली लाइन कंप्लीट हुई, डन। आगे बढ़ते हैं। द वंडर ऑफ नेचर. अगर हम नेचर के एक चमत्कार, एक वंडर की बात करें जिसका नाम मैनग्रोव है, ये एक तरह का पेड़ है, ठीक है। गूगल पर टाइप करना तुम्हें आराम से मिल जाएगा मैनग्रोव का पेड़। एक्ट्स एज ए नेचुरल, ये किस तरह से काम करता है? ये एक्ट करता है एज ए नेचुरल, एक प्राकृतिक किसी चीज़ के रूप में काम करता है against the tidal waves. Tidal waves और साइक्लोन्स। टाइडल वेव्स तो होती है बहुत बड़ी बड़ी ऊंची तूफानी लहरें, और साइक्लोन्स होते हैं तूफान, ठीक है। तो इनके खिलाफ ये क्या करता है? एक सुरक्षा कवच का काम करता है। सुरक्षा कवच का सेंस हमारा यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। अगर मैं इसके वर्ड्स देखूं क्या क्या है यहाँ पर, तो ये क्या है? डाइक क्या होता है? डाइक जो होता है बंद होता है, जो हम किनारों पर लगाते हैं, जिसे हम एक शब्द में तटबंध भी कह सकते हैं। ये बंद होता है आपका, ठीक है, तटबंध। डैम आप जानते ही हो, और सेफ गार्ड का मतलब सुरक्षा कवच, और माउंटेन का मतलब पहाड़ियाँ पहाड़ियाँ। तो आंसर क्या आएगा? सेफ गार्ड अगेंस्ट समथिंग। तो ये एक सुरक्षा कवच की तरह से काम करता है, किसके खिलाफ? टाइडल वेव्स के खिलाफ और तूफान के खिलाफ। जो कि क्या कर सकते हैं, ये जो तूफान वगैरह है ये क्या कर सकते हैं, ये इस डेल्टा को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं। एंड वॉश अवे, और जो आ, आ, मतलब बहा करके ले जा सकते हैं, वॉश अवे का मतलब बहा करके ले जा सकते हैं huge tracts of lands. Tract का मतलब यहाँ पर इलाका है, मीनिंग लिख लेना। यहाँ पर लैंड के बहुत बड़े बड़े इलाकों को बहा करके ले जा सकते हैं। जैसे कहते हैं ना तूफान या जो लहरें होती हैं वो आप बहा करके ले जाते हैं मिट्टी, वो वाला सेंस यहाँ पर आ रहा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, नष्ट करने का या फिर बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाने का सेंस यहाँ पर है। तो 69 में देखते हैं ऐसा कोई वर्ड है क्या जो कि इस डेल्टा को नुकसान पहुंचा सकते हैं और बड़ी बड़ी एरिया को बहा करके ले जा सकते हैं।
तो देखते हैं 69 में हमारे पास क्या है। 69 में रिस्टोर करना, पहले की स्थिति में लाना नहीं। रेस्क्यू का मतलब बचाना नहीं। रेविश का मतलब मोहित करना नहीं। सारे वर्ड लिख लो, VOCABULARY इंपॉर्टेंट है, सब एंटोनिम सिनोनिम के वर्ड है, है ना। और रैवेज का मतलब बुरी तरह से क्षति पहुंचाना या फिर बुरी तरह से नष्ट कर देना, ये भी मीनिंग आ सकता है। तो यहाँ पर आंसर रैवेज आएगा, ठीक है। रैवेज क्यों आएगा? बिकॉज ये इन डेल्टा को, ये इस डेल्टा को नष्ट कर सकता है, ये इसके बहुत बड़े एरिया को बहा करके ले जा सकता है। एंड और क्या कर सकता है? ह्यूमन लाइफ को, इंसान के जीवन को, फोना एंड फ्लोरा को। फोना एंड फ्लोरा क्या होती है आपकी? फ्लोरा एंड फोना भी कह सकते हो, कुछ भी कहो, जीव जंतु और वनस्पतियाँ इसका मीनिंग होता है। इनको और ह्यूमन लाइफ को क्या कर सकता है? नुकसान पहुंचा सकता है या खतरे में डाल सकता है, ठीक है। ये सब चीज़ें, साइक्लोन जो होते हैं, टाइडल वेव्स जो होती हैं, ये नुकसान पहुंचा सकते हैं, खतरे में डाल सकते हैं। यहाँ पर भी खतरे से रिलेटेड वर्ड हमें लेना है। तो एंडेंजरिंग का मतलब खतरे में डालना, ये हो सकता है। एनकरेज का मतलब हिम्मत बढ़ाना नहीं। डिसरिगार्ड अपमान करना नहीं। रिजिस्ट का मतलब प्रतिरोध करना नहीं। तो आप कहोगे कि हाँ, ह्यूमन लाइफ को ये खतरे में डाल सकता है। आंसर समझ में आ गया, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चंस ही मान करके चलो इनको, हर एक सेंटेंस को। But this gift to mankind is, यही फिल इन द ब्लैंक्स है तुम्हारे। कई बार बच्चे कहते हैं ना सर VOCABULARY वाले फिल इन द ब्लैंक्स हमें समझ में नहीं आते, तो ये वही है। सिंगल क्वेश्चन ले लो, सिंगल चार ऑप्शन ले लो, जो क्वेश्चन के दिए गए हैं वो, अ, वोकैब वाला फिल इन द ब्लैंक हो गया, ठीक है। फिल इन द ब्लैंक दो तरीके से पूछता है तुमसे, एक तो VOCABULARY बेस्ड और एक GRAMMAR बेस्ड। तो VOCABULARY बेस्ड यही होते हैं, तो एक एक सेंटेंस को एक एक क्वेश्चन समझ करके चल लो, बात वही आती है। But this gift to mankind, लेकिन ये जो गिफ्ट है मैनकाइंड को जो मिला है, इज अंडर, ये किस चीज़ के अंडर है? ये एक्सटिंक्शन के किसी चीज़ के अंडर है। अब एक्सटिंक्शन का मतलब होता है विलुप्ति, तो मतलब इस पर विलुप्ति का खतरा मंडरा रहा है। यहाँ पर खतरे से रिलेटेड वर्ड हमें चाहिए, ठीक है। ये जो गिफ्ट है जो मैनकाइंड को मिला है, इसकी विलुप्ति हो सकती है, इस पर इस चीज़ का खतरा है, ठीक है। तो देखते हैं खतरे से रिलेटेड क्या वर्ड हमारे पास है 71 में, ठीक है। नोटिस का मतलब किसी चीज़ को नोटिस करना नहीं। ऑर्डर का मतलब क्रम होता है, वियरिंग का मतलब पहनना होता है, सॉरी वार्निंग है, चेतावनी होता है, थ्रेट का मतलब खतरा होता है। बात समझ में आ गई? तो ये आ जाएगा आपका थ्रेट का फोर्थ आंसर आ जाएगा आपका 71 का। तो इस पर क्या है, विलुप्ति का खतरा मंडरा रहा है। जो रैम्पेंट डेवलपमेंट, डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट है, रैम्पेंट का मतलब बहुत तेज़ी से होने वाले, जो ये बहुत तेज़ी से होने वाले विकास के जो प्रोजेक्ट्स हैं, इन्होंने क्या किया है, इन्होंने तबाही मचाई हुई है, अ, किसमें, इकोसिस्टम में, इन्होंने पर्यावरण तंत्र में तबाही मचा दी है। तो तबाही मचाने के लिए एक आपको फ्रेज नोट कर लेना है। ये जो तुम्हें आइडियम फ्रेजेस की लिस्ट दी हुई है मैंने, उसमें यहाँ पर उसमें ये वर्ड दिया हुआ है रेक हैवोक ऑन या फिर अपॉन, ये एक फ्रेज दिया हुआ है, इसका मतलब होता है विनाश करना या तबाही मचाना। तो यहाँ पर भले ही विनाश करने से रिलेटेड कोई और वर्ड भी इस ऑप्शन में आ जाए, लेकिन आपको रेक वर्ड ही लगाना है, क्योंकि रेक हैवोक अपॉन एक फ्रेज होता है, ठीक है। तो देखते हैं, हमारे पास 72 में फिक्स वर्ड होना चाहिए रेक, है ना, अदरवाइज कोई और ऑप्शन नहीं होना चाहिए। तो देखते हैं तबाही मचाने के लिए, विनाश करने के लिए हमारे पास 72 में रेक वर्ड है क्या। तो देखो ये रहा, ये तुम्हारी आईडीएम लिस्ट में मिलेगा। डिस्ट्रॉय का मतलब भी तो विनाश करना होता है, तबाही मचाना। बच्चे पूछेंगे सर डिस्ट्रॉय क्यों लगाया, जी मीनिंग तो इसका भी वही है, लेकिन रेक हैवोक अपॉन फ्रेज है, इसलिए हमने ये वर्ड लगाया है, ठीक है। तो रेक हैवोक अपॉन हमारा आंसर हो गया नष्ट करना, ठीक। 72 हमारा फिल हुआ। आगे बढ़ते हैं, 72 के बाद है, इसने इकोसिस्टम में तबाही मचाई हुई है इन प्रोजेक्ट्स ने। And tell tale signs, tell tale एक फिक्स वर्ड है वोकेबलरी का, पूछा जा चुका है antonyms synonyms में, इसको मीनिंग में लिख लो। टेल टेल क्या होता है, इसमें बीच में कोई स्पेस नहीं है, ध्यान रखना, कभी सोचो कि टेल अलग है टेल अलग है, नहीं। इसने जो यहाँ पर ये जो हल्का सा डैश लगाया हुआ है ये इसी चीज़ को दिखाता है कि वर्ड एक ही है। तो टेल टेल का मतलब क्या होता है, टेल टेल का मतलब हुआ जो स्पष्ट दिखाई पड़े, जो साफ साफ दिखाई पड़े, ऐसे साइंस। किस चीज़ के साइंस, ग्लोबल वार्मिंग के। ग्लोबल वार्मिंग के ऐसे साइंस जो साफ साफ दिखाई पड़े, आर टू विजिबल नाउ, वो अब बहुत ही ज़्यादा क्लियर है। टू का मतलब इतना होना नहीं चाहिए था कि वे बिल्कुल ही दिखने लगे, लेकिन अब वो बिल्कुल ज़्यादा, बिल्कुल क्लियर, बिल्कुल विजिबल दिखने लगे हैं, ठीक है। The huge of humans, humans का कुछ करना, ह्यूमंस का कुछ करना बड़े मात्रा में, ह्यूज का मतलब बड़ी मात्रा में या बड़ी संख्या में ह्यूमंस का कुछ करना। In the eco tourism, eco tourism के किसी चीज़ में, इको टूरिज्म के किसी चीज़ में, may soon result the in the majestic king of the region. ये जल्दी ही इसका रिजल्ट क्या हो सकता है, जो इस क्षेत्र का, इस रीजन का जो मजेस्टिक किंग है, जो एक शानदार और बहुत ही अच्छा राजा है इस क्षेत्र का, जिसे हम क्या कहते हैं, रॉयल बंगाल टाइगर, यहाँ का जो टाइगर है, यहाँ का जो चीता है, ये क्या है, बाघ, सॉरी बाघ है जो, बिकमिंग ए फॉसिलाइज्ड, यहाँ पर ये क्या बन जाएगा बहुत ही जल्दी, जो इंसान के बहुत ज़्यादा आने की वजह से इस एरिया में ये बहुत ही जल्दी क्या बन जाएगा, एक फॉसिलाइज्ड, फॉसिलाइज क्या होता है, जीवाश्म से रिलेटेड वर्ड है, फॉसिल जो होता है जीवाश्म होता है, और यहाँ पर हमें जीवाश्म से रिलेटेड अवशेष का सेंस है, बचा कुचा हिस्सा है, बचे कुचे हिस्से का या अवशेष का सेंस हमें यहाँ पर चाहिए 75 में, ठीक है। तो हमने हिंदी समझ ली कि हमें क्या क्या चाहिए, बट फिलहाल देखते हैं पहले ऑप्शंस में क्या चाहिए। तो जो इंसान का आना है, बड़ी मात्रा में इंसान का जो आना है, यहाँ पर आने का सेंस आ रहा है। अब आने के लिए देखते हैं यहाँ पर क्या वर्ड आएगा, ठीक। तो देखते हैं 73 में क्राउड का मतलब भीड़ नहीं आएगा। गैदर का मतलब इकट्ठा होना, ये भी नहीं आएगा। इन्फ्लक्स का मतलब बड़ी मात्रा में आना। इन्फ्लक्स का मीनिंग समझो, अराइवल तो कहीं पर पहुंचना होता है, किसी जगह पर आप पहुंच गए, अब वहां से आप चल देंगे। लेकिन इंसान का इन्फ्लक्स होना मतलब वहीं पर आना और बस जाना, ये वाली जो चीज़ें होती हैं, बड़ी मात्रा में आना इन्फ्लक्स कहलाता है। इसीलिए आप क्या करेंगे, इसे आंसर चुनेंगे। और ध्यान रखना VOCABULARY का वर्ड है इन्फ्लक्स, मीनिंग क्या लिखोगे, बड़ी मात्रा में आना कहीं पर, है ना, बड़ी मात्रा में आना, बस जाना। तो इंसान का जो बड़ी मात्रा में आना है किसमें, इको टूरिज्म के एरिया में। इको टूरिज्म के अंडर में कोई चीज़ है, इको टूरिज्म के अंडर में कोई चीज़ है। अब इको टूरिज्म के अंडर में कोई चीज़ होना, इसके कंट्रोल में कोई चीज़ होना, इस रिलेटेड हमें कोई वर्ड चाहिए। वहाँ पर इंसान आ रहा है, इको टूरिज्म के अंडर में कोई चीज़ है, वहाँ पर इंसान बहुत ज़्यादा आ रहा है, ठीक है। अब इसके अंडर में के लिए हम क्या ऑप्शन चुने, ग्रैब का मतलब किसी चीज़ के वश में होता है, ग्रैब का मतलब अपने कंट्रोल में कोई चीज़ करना, ग्रैब का मतलब अपने कंट्रोल में कोई चीज़ करना, ठीक है। क्लॉथ का मतलब आप जानते ही हो, कपड़े होता है। डिस्गाइज का मतलब परेशानी वगैरह का समय होता है। क्लॉक जो है आ, आपका सी एल ओ सी के नहीं है, ये घड़ी वाला नहीं है, सी एल ओ ए के है। इसका मतलब होता है आवरण, मतलब बाहरी परत, है ना, बाहरी एरिया या बाहरी आपने कुछ और पहना हुआ हो, कुछ डाला हुआ हो, उसे आवरण कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या आंसर चुनना है, इको टूरिज्म के अंडर में, इको टूरिज्म के कंट्रोल में क्या मीनिंग आ जाएगा, ए आ जाएगा। तो अंडर में या कंट्रोल में के लिए हमने ग्रैब लगा दिया, ग्रैब का मतलब आपके कंट्रोल में होता है कोई चीज़, है ना। तो यहाँ पर हमने चुन लिया। तो इको टूरिज्म के कंट्रोल में जो एरिया है, जो चीज़ें हैं, उसमें ह्यूमन का बहुत बड़ी मात्रा में आना, इसकी वजह से क्या हो सकता है, बहुत जल्दी ये आपका क्या है, जो आपका बंगाल टाइगर है, बहुत जल्दी अवशेष बन के रह जाएगा। मतलब बस जैसे हड्डियाँ कंकाल होते हैं उस तरह से बच के रह जाएगा, तो उसे हम अवशेष कहते हैं। अब अवशेष से रिलेटेड वर्ड हमें क्या चाहिए, फॉसिल का मतलब जीवाश्म वाला, और यहाँ पर हमें अवशेष चाहिए, ठीक है। तो जीवाश्म वाले अवशेष बन के रह जाएगा, जैसे डायनासोर के अवशेष मिलते हैं जीवाश्म वाले। रेप्लिका का मतलब कॉपी नहीं, सिंबल का मतलब चिन्ह नहीं, और टोटेम का मतलब भी धार्मिक धार्मिक प्रतीक होता है, कोई भी धार्मिक चिन्ह या कोई भी धार्मिक प्रतीक चिन्ह, है ना, कोई धार्मिक प्रतीक चिन्ह, ये इसका मीनिंग लिख सकते हो, ठीक है। VOCABULARY का वर्ड है ये भी। रेलिक का मतलब अवशेष होता है, तो आपके सामने आपका आंसर है, ठीक है। तो बहुत ही जल्दी क्या बन के रह जाएगा, अवशेष बन के रह जाएगा, कंकाल बन के रह जाएगा बस, ठीक है। तो जीवित नहीं मिलेगा आपको, ये बात इसने कही गई है। तो इसी के साथ में आपका ये पैसेज भी फिनिश होता है। क्या करना है, VOCABULARY निकाल करके उसे रिपीट करो, बस VOCABULARY याद करनी है ज़्यादा से ज़्यादा। जिसकी जितनी अच्छी VOCABULARY उसे पैसेजेस उतने ही हल्के लगेंगे, जिसकी जितनी अच्छी फ्लुएंसी उसे पैसेजेस उतने ही हल्के लगेंगे। फ्लुएंसी कैसे आएगी, डेली पढ़ने से आएगी। आपके अभी आंसर ऐसा हो सकता है कि भाई दस में से पाँच नंबर ही आ रहे हो, चार नंबर ही आ रहे हो, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। रेगुलर रहोगे तो दस में से दस भी आएंगे, ठीक है। चलो, तो आज के लिए इतना ही, अब नेक्स्ट पैसेज कल देखेंगे।